हेलो बच्चों, सुनो मेरी बात ध्यान से। ये वीडियो बहुत ज्यादा सीरियस टॉपिक के ऊपर है कि CUET का Result आ चुका है, रिसेंटली डिक्लेयर हो चुका है आज के दिन। कॉन्ग्रेचुलेशंस आप सभी लोग को। लेकिन जो सबसे बड़ी समस्या उत्पन्न हुई है यहाँ पे कि बच्चों का Result में मार्क्स कम हो चुका है। जितना उनका एक्सपेक्टेशन था, जितना उन्होंने मिलाया था अपना आंसर की में, उससे तो काफी कम है। कुछ बच्चे ऐसे हैं जिनका पचास पचास मार्क्स कम हो रखा है, किसी का तीस मार्क्स, किसी का बीस मार्क्स, किसी का चालीस मार्क्स, और बच्चे परेशान है कि हमारा तो पाँच सौ साठ बन रहा था, हमें पाँच सौ आ रहा है, हमारा तो सात सौ तीस बन रहा था, हमें सात सौ आ रहा है, हमारा तो साढ़े सात सौ से ऊपर था, ये तो साढ़े सात सौ से नीचे है, तो अब हमारा कैसे एडमिशन होगा, ये तो हमारे साथ अनफेयर हो गया। तो मैं आपको सारी चीज़ें डिटेल में क्लियर कर दूं, लेकिन उससे पहले मैं आपको बोलूंगा कि प्लीज़ शांति से इस वीडियो को एंड तक देखो। और अब आपकी Result आ चुकी है और अब आपका एडमिशन प्रोसेस शुरू होने वाला है। लेकिन यहाँ पे एक और बात ध्यान देने वाली है कि एडमिशन के टाइम पे आपको बहुत सारी यूनिवर्सिटीज़ के बारे में पता करना पड़ेगा। यूनिवर्सिटीज़ कैसी है, अच्छी है, बुरी है, उनका रिव्यू क्या है, उनकी प्लेसमेंट क्या है, उनकी फीस क्या है। डिफरेंट डिफरेंट यूनिवर्सिटीज़, चाहे वो डी यू हो, जे एन यू हो, B H U, A M U, Jamia या फिर कोई प्राइवेट यूनिवर्सिटी। तो इन सभी यूनिवर्सिटी के बारे में अगर आपको पता करना है तो कैंपस सफारी ये जो चैनल है इसको जाइए सब्सक्राइब कीजिए। इसकी लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, कमेंट में पिन कर दूंगा। कैंपस सफारी जाइए, चैनल को एक्सप्लोर कीजिए, आपको सब कुछ मिलेगा। उस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वो हमारे भाई का चैनल है, निशांत भाई, आप लोग जान रहे होंगे। जाइएगा, आपको पता लग जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है, हमारा चैनल है, आराम से जाओ, उसको चेकआउट करो। चैनल पर आपको हर एक चीज़ मिलेगा कॉलेज एडमिशन से रिलेटेड, कैंपस सफारी डिटेल में। ओके, देखो बात ऐसी है बच्चों कि जो Result आया है इसमें दिक्कत क्या आ रही है बच्चों को कि मार्क्स कम हो चुका है, बहुत सीरियस इशू है ये, ठीक है। और हमारे ही कोर्स के इतने बच्चे हैं जो मुझे कॉल पे कॉल, कॉल पे कॉल, कॉल पे कॉल किए जा रहे हैं जब से Result आई है। बहुत बड़ी समस्या बच्चों को लग रही है, जो कि मैं समझ सकता हूं। लेकिन मैं आपको एक चीज समझाता हूं, एक बिल्कुल ही लॉजिकल सा चीज। एनटीए ने आपका Result अनाउंस करा है, ठीक है। अब एनटीए क्यों जानबूझ करके ये चाहेगी कि आपका मार्क्स कम कर दे, क्यों चाहेगी? और मैक्सिमम बच्चों का, चलो एक दो का करो तो नजर में ना आए, लेकिन सबका अगर कर दिया जा रहा है, सिक्सटी परसेंट बच्चों का अगर मार्क्स कम है, जितना उन्होंने सोचा था उससे अगर कम आ रहा है, जितना उन्होंने काउंट करा था अपना रॉ स्कोर, तो भैया एनटीए गाली थोड़ी खाना चाहती है बच्चों से। लॉजिकल सा बात है, अगर उन्होंने कुछ किया है तो इसके पीछे का कुछ रीजन होगा, इस बात को आपको समझना पड़ेगा। आपको लग रहा है आपके साथ अनफेयर हो गया, बेटा कोई अनफेयर नहीं हुआ है, ये पिछले साल भी हुआ था बच्चों के साथ। ये एक नॉर्मल सा प्रोसेस है, इस प्रोसेस को कहते हैं मार्क्स नॉर्मलाइजेशन प्रोसेस। ओके, अब मैं डिटेल में वीडियो बनाऊंगा कभी कि ऐसे कैसे करते हैं, क्या कैलकुलेशन है वगैरह वगैरह। लेकिन जो आपकी Result आंसर की में आई थी ना, जो स्कोर आप आंसर की में काउंट कर रहे थे, let's suppose अगर आपका साढ़े सात सौ बन रहा था आंसर की में और सात सौ बना है CUET का Result में, पचास मार्क्स का डिफरेंस है, आपके साथ तो अनफेयर हो गया। लेकिन नहीं, आपका जो था वो स्कोर रॉ स्कोर था, मतलब वो बिना किसी, बिना कोई, मतलब उसके ऊपर कोई लिपापोती नहीं की गई थी, समझ लो, बिल्कुल ही साफ लैंग्वेज में, मतलब उसमें कोई भी छेड़छाड़ नहीं किया गया था, जितना आपने टिक करके आया था उसके बेसिस पे आपको उसमें मार्क्स दे दिया गया था रॉ स्कोर में, ठीक है। लेकिन अब उसको एक्चुअली में नॉर्मलाइज किया गया है एंड उसके अकॉर्डिंग आपका परसेंटाइल निकाला गया है आपके पेपर के अकॉर्डिंग, ठीक है। इस बात को समझो और कैसे ये चीज काम करती है इसको भी समझो कि let's suppose आपने कोई एग्जाम दिया, आपने इंग्लिश का पेपर दिया, इंग्लिश में आपको आ, 200 बन रहे थे इंग्लिश में, पहले आपने देखा होगा, आपको ऐसा लग रहा था कि मुझे इंग्लिश में तो बहुत बढ़िया आ रहा था स्कोर, मेरा इंग्लिश में बन रहा था 200 में से 200 और अभी आ रहा है डेढ़ सौ मार्क्स, तो ये तो मेरे साथ गलत हो गया। गलत नहीं हुआ है, कुछ भी गलत नहीं हुआ है। सपोज आपने इंग्लिश का पेपर दिया और आपके दोस्त ने भी इंग्लिश का पेपर दिया, आपका पेपर था दो तारीख को, आपके दोस्त का पेपर था तीन तारीख को, आपका वाला आपका वाला जो शिफ्ट था उसमें मेजॉरिटी बच्चों को 200 में 200 आए, मेजॉरिटी बच्चों को, और आपका जो दोस्त का पेपर था अगले दिन उसमें उसमें जो आपके उसके दोस्त के बैच का जो हाईएस्ट स्कोर है, उसने जो जिस दिन पेपर दिया उसमें जो हाईएस्ट मार्क्स बना है वो डेढ़ सौ मार्क्स है, ढंग से किसी को 200 तक नहीं आया है, और आपके वाले बैच में सबको था, आपके वाले शिफ्ट में सबको 200 में 200 है, तो ये तो फिर उस बच्चे के साथ अनफेयर हो गया ना। आप समझ रहे हो ये चीज। आपका वाला पेपर तो बहुत ईजी रहा था जो आपका वाला पेपर था, लेकिन आपके दोस्त का सेम सब्जेक्ट का पेपर बहुत हार्ड था, उसके बैच में तो उसके उसके शिफ्ट में तो ज्यादा स्कोर बच्चों ने कर ही नहीं कर ही नहीं पाए, तो ये तो फिर उसके साथ गलत हो गया ना। इसीलिए आपने जो रॉ स्कोर काउंट किया था ना, वो वही स्कोर है जितना मार्क्स लगा कर आए हो, और आपके आपके दोस्त ने कम जितना भी उसको आया हो, समझ रहे हो, वो चीज उसका नॉर्मलाइज नहीं किया गया था, लेकिन अब दोनों को बैलेंस कर दिया गया, दोनों को नॉर्मलाइज कर दिया गया, इक्वल लेवल पे ला दिया गया, ताकि जिन बच्चों का एग्जाम डिफिकल्ट लेवल में था, जिनके शिफ्ट में बहुत सारे ऐसे बच्चे होंगे जिनका दो सौ में से केवल सौ मार्क्स ही आया होगा, दो सौ का आधा, लेकिन परसेंटाइल दिखा रहा होगा हंड्रेड परसेंटाइल। ऐसा क्यों? क्योंकि भैया उसके शिफ्ट में हाईएस्ट ही हंड्रेड है, किसी को दो सौ नहीं गया है, किसी को नहीं, और आपको दो सौ में दो सौ आया है, आपको भी हंड्रेड परसेंटाइल है। ये कैसे पॉसिबल है? क्योंकि आपके दोस्त का जो शिफ्ट था वो इतना डिफिकल्ट था कि उसको हंड्रेड, दो सौ में सौ मार्क्स में हंड्रेड परसेंटाइल बन गया। समझ रहे हो इस चीज को? आधे में ही, दो सौ के आधे में ही उसका हंड्रेड परसेंटाइल दिखा रहा है, मतलब इतना डिफिकल्ट पेपर था, वो हाईएस्ट है उसके पूरे बैच का, उसके पूरे शिफ्ट का। इसीलिए इन चीज़ों को नॉर्मलाइज कर दिया गया है और अब आप इसको कुछ नहीं कर सकते हो, ना आप इसको चेंज कर सकते हो, ना ना आप इसको कम कर सकते हो, ज़्यादा कर सकते हो, ना आप इस पर कोई क्लेम कर सकते हो, कुछ नहीं कर सकते हो। जो भी स्कोर आया है बिल्कुल प्रॉपर स्कोर दिया गया है। इसीलिए आपको इतना समय दिया गया था कि आप जब आंसर की में एक्चुअली में अपना मार्क्स को टिक मार्क कर पाओ, उसको बार बार वेरीफाई कर पाओ, इसीलिए आपको इतना टाइम दिया गया था, ठीक है। बाकी जो स्कोर आ गई है इसके हिसाब से अब आपको कॉलेज एडमिशन लेना पड़ेगा, चाहे जो हो, और इसी के बेसिस पे आपका आप, अब का अब आपका एडमिशन होगा, सॉरी, है ना। तो बुरा मत मानना कोई भी, दिल टूटने वाली बात कोई नहीं होती। अभी बहुत टाइम बाकी है लाइफ में, बहुत कुछ उखाड़ना है और तुम उखाड़ोगे, डोंट वरी, ओके। हमारा साथ सिर्फ यहीं तक नहीं था, मैं अभी बहुत हेल्प करूंगा आप लोग को, डोंट वरी। एंड जितने भी बच्चे मुझे कंटिन्यूसली मैसेज किए जा रहे हैं सेम चीज़ के ऊपर, मैं हर किसी को नहीं रिप्लाई कर पाऊंगा, ट्राई टू अंडरस्टैंड। हमारे कोर्स में ऑलरेडी हज़ार से ज़्यादा बच्चे हैं, मैं उनको भी रिप्लाई करता हूँ, और भी ऐसे बच्चे हैं जो व्हाट्सएप पे मेरे को मैसेज किए जा रहे किए जा रहे किए जा रहे जब से रिजल्ट आया, मैं कितनों को करूँ, कितनों को हमारी टीम रिप्लाई करेगी, मैं करूँगा, मेरी टीम करेगी, दो चार लोग करेंगे, कितने लोग, मैसेज नहीं खत्म होंगे ऐसे। तो इसलिए डोंट वरी, सबके साथ ये चीज़ हुआ है, यू आर नॉट अलोन, सबके साथ हुआ है, इसमें कोई भी अनफेयर नहीं है आपके साथ, ठीक है। ट्राई टू अंडरस्टैंड। शुक्रिया वीडियो देखने के लिए, thank you so much, all the best. मिलते हैं एक और अगले वीडियो में जहां पर मैं आपको कुछ फ्रूटफुल चीजें बताऊंगा आपके फ्यूचर के लिए। डोंट वरी, चैनल पर बने रहो। मिलते हैं, love you, tata, bye bye.